नमस्कार दोस्तों, VK Knowledge Electrical में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने दिया है UPRVUNL TG2 का तो ये वीडियो आप देख लीजिए, क्योंकि आज हम इस वीडियो में टेंटेटिव कट ऑफ के बारे में बात करने वाले हैं। बड़े साफ शब्दों में मैं आपको अपने राय स्कोर के बारे में बता रहा हूँ, प्रोजेक्टेड स्कोर के बारे में नहीं। यानी जो नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया है उसके नंबर की बात नहीं करेंगे हम सीधे तौर पर, क्योंकि आंसर की आ चुकी है, आपने भी देख लिया है, तो पूरा एनालिसिस मैं आपके सामने करने वाला हूँ। UPRVUNL TG2 के एग्ज़ाम का हम आज बात करेंगे, और अगर आप दिए हैं एग्ज़ाम तो हमें ज़रूर बताइए कि आपका स्कोर क्या था। पूरा वीडियो लास्ट तक देखना, विश्वास दिलाता हूँ आप हमारे ओपिनियन से बिल्कुल सहमत हो जाएंगे। कारण और फैक्ट के साथ एक एक पॉइंट आपके सामने रखूंगा और कैटेगरी वाइज हम मेरिट पर चर्चा करने वाले हैं। सो कंप्लीट वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। चैनल से पहली बार जुड़े हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, ये वीडियो अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइए। और आप हमारे इस कट ऑफ से कितना सहमत है ये हमें ज़रूर बताना पूरा वीडियो देखने के बाद, क्योंकि एक एक फैक्ट मैं आपके सामने रखने वाला हूं इस वीडियो में, मुझे लगता है आप सहमत हो ही जाएंगे। आइए ज़रा दोस्तों शुरू करते हैं। देखो, एक एनालिसिस तो अपने पास ये रहा, और ये एनालिसिस है अपनी यूट्यूब कम्युनिटी का, जहां पर मैंने एक पोस्ट करवाया था और आपसे मैंने पूछा था कि आपको क्या लगता है या आप इससे कितना सहमत हो। थोड़ी सी ब्राइटनेस कम कर देता हूं ताकि आप इसे देख पाएँ, और अब लगता है मुझे कि आपको एकदम सही से ये दिखाई दे रहा है। देखो, पहला इसमें जो हमने रखा है वो है कि टोटल जो वोट आए हैं अभी तक 3200 बच्चों ने ट्राई किया है यहाँ पर अपना ओपिनियन रखने के लिए। हमने ये पूछा कि 150 से ऊपर वाले भी कोई है क्या, तो 16% बच्चों ने ये कहा जी हम हैं, लेकिन थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि ये ज़्यादा हो जाता है। 136 से 150 की रेंज में 19% बच्चे आए। यहाँ पर मुझे सबसे ज़्यादा विश्वास हो रहा है। इसको मैं वर्चुअल रियलिटी कहूँगा, संवर्धित वास्तविकता बोलते हैं हिंदी में, कंप्यूटर में भी अपने इसका एक टॉपिक आता है, ध्यान रखना। और इसको मैं रियलिटी बोलूँगा। ये हकीकत आंकड़े हो सकते हैं क्योंकि इस रेंज में काफ़ी बच्चे हैं। सेकंड जो रेंज आती है हमारी वो ये भी ठीक है, 120 से 135 वाली रेंज, इसमें 16% बच्चे हैं। और 110 से 120 में तो देखो 50% बच्चे हैं। इसका मतलब मोस्टली जो बच्चे हैं वो इसी रेंज में हैं, वो 120 को कवर नहीं कर पा रहे, मतलब क्रॉस नहीं कर पा रहे, उसको पार नहीं कर पा रहे हैं ना। तो ये एक आंकड़ा आपके सामने है। अब इस आधार पर कुछ मैं ओपिनियन आपको देने वाला हूं।
कैटेगरी वाइज हम आपके सामने विश्लेषण करने वाले हैं, है ना। देखो यहाँ ये, ये जो आंकड़े आप देख रहे हैं ना, इन आंकड़ों में नीचे वाले तीनों आंकड़ों में मुझे सच्चाई नज़र आ रही है। आपका क्या लग रहा है आपको, तो मुझे एक बार इसके बारे में आप ज़रूर बता देना। अब मैं आ जाता हूँ फैक्ट के साथ एक एक कैटेगरी पर कि कौन सी कैटेगरी कितने नंबर तक वो कैटेगरी सेफ है। एक एक के साथ बात करें। देखो सबसे पहले जो मैं बात करने जा रहा हूँ ना, वो है अनरिजर्व कैटेगरी, ठीक है। ओपन कैटेगरी आप इसे बोल सकते हो, ये सबके लिए ओपन होती है। इसमें स्टेट के टॉप बच्चे भी आते हैं, अदर स्टेट वाले बच्चे भी इसमें आते हैं। देखो मेरे दोस्त, अगर आप भी इसी कैटेगरी से है या आप अदर स्टेट से है तो आप 100% सिलेक्शन की दौड़ में है अगर आपके नंबर 140 या इससे भी प्लस है। अब देखो बहुत ज़्यादा लग रही होगी, मुझे भी लग रही है, लेकिन दोस्तों मैं आपको बताऊं इस मेरिट के पीछे बड़े मेरे दो कारण हैं। दो फैक्ट कौन से हैं? देखो एक तो नंबर ऑफ सीट, वैकेंसी बहुत कम थी, करें क्या? अनरिजर्व की टोटल छप्पन ही तो सीट है। टोटल सीटें कितनी थी गुरुजी? 110 सीट। यार यूपी आरवीएनएल डिपार्टमेंट है, कोई छोटा बड़ा नहीं। यूपी जैसे इतने बड़े स्टेट में केवल 110 सीट थी, तो मुझे लगता है कि ये बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं थी। अनरिजर्व की केवल मात्र छप्पन सीटें हैं, तो क्या इतना बड़ा यूपी है उसमें छप्पन बच्चे नहीं हो सकते ऐसे इतने इंटेलिजेंट जिनके 140% नंबर, 140 नंबर आए? बिल्कुल आएंगे। मैं और दूसरा कारण बताऊंगा, उससे पहले मैं आपको क्या बताने जा रहा हूँ वो सुनना। ये 140 जो हमने लिया है ना, ये 70% नंबर है। देखो देखो इतनी कम सीटों पर अगर आप 70% से नीचे सोच रहे हैं तो केवल अपने मन को तसल्ली देने वाला काम कर रहे हैं, आप वास्तविकता से मुंह छिपाने का काम कर रहे हैं और कुछ भी नहीं है। क्योंकि 70% जनरल सी बात है इसमें कि 70% नंबर बच्चा ले आता है। इसके पीछे कारण क्या बता रहा हूँ देखो मैं, पहला कारण तो था कि सीटों की संख्या कम है, और दूसरा कारण है मेरे दोस्त यूपी में बच्चे पढ़ते बहुत है भैया, बहुत पढ़ते हैं, हल्के में नहीं लेना उन बच्चों को। क्यों नहीं लेना? क्योंकि यूपी आरवीएनएल जैसा डिपार्टमेंट है, कौन बच्चा वहाँ सिलेक्शन लेना नहीं चाहेगा ये बताओ भाई। सिलेक्शन लेने के लिए वो बच्चे एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं। एड़ी चोटी का जोर लगाने के अलावा दूसरा जो मैं फैक्ट रख रहा हूँ ना, इंटेलिजेंस के साथ साथ मैं जो बच्चों की और जो बता रहा हूँ आपको कि बच्चे इंटेलिजेंट ही नहीं और क्या है, और बच्चे दिमाग साथ में यूज़ करते हैं। कैसे दिमाग यूज़ करते हैं कि यूपी में बहुत सारे बच्चे, मोस्टली मैं कहूँगा बहुत सारे नहीं ज़्यादातर डिग्री और डिप्लोमा ITI और डिप्लोमा दोनों हैं। यानी उन बच्चों ने केवल ITI नहीं कर रखी, वो डिप्लोमा होल्डर भी है और डिप्लोमा लेवल को पढ़ते हैं वो बच्चे, इसलिए ओपन मेरिट को तो वो बच्चे वहाँ ले जाएंगे। मैं बड़ा प्रभावित हूँ उन बच्चों से। दरअसल उसके पीछे कारण UPRVUNL नहीं, UPPCL भी कारण है भाई। सैलरी बहुत ज़्यादा मिलती है। UPPCL TG2, UPRVUNL TG2, ये पोस्ट छोटी नहीं है ITI होल्डर के लिए, इसलिए बच्चे मेहनत करते हैं और मेहनत वाले बच्चे इस मेरिट को यहाँ पहुँचा देंगे। गुरुजी ये स्कोर कौन सा है? आपका राय स्कोर है ये, ठीक है ना। देखो नॉर्मलाइजेशन के बाद क्या होगा और कितना बढ़ेगा नंबर, घटेगा नंबर, इस पर मैं कभी नहीं जाता हूँ, क्योंकि मैं नॉर्मलाइजेशन से कभी सहमत होता ही नहीं हूँ। मैं ये मानता नहीं हूँ कि नॉर्मलाइजेशन बच्चों के साथ न्याय करता है क्या, इस पर मैंने पहले भी मेरे विचार दिए थे। तो पहला फैक्ट हमारा कंप्लीट हो गया। अनरिजर्व कैटेगरी 140 या इससे ऊपर आपके नंबर हैं, श्योर सिलेक्शन हो जाएगा, घबराइएगा मत। लेकिन ये आंकड़ा बहुत बड़ा बताया मैंने, बहुत बड़ा आंकड़ा बताने के पीछे भाई कारण दो है। एक तो सीटें कम है और दूसरा भैया यूपी के बच्चे हैं, पढ़ते बहुत है, और यूपी के क्यों, यहाँ तो अदर स्टेट वाले भी आएंगे। अगर 10 से 15 बच्चे अदर स्टेट वाले भी आ जाते हैं तो मेरिट को तो उन्होंने भी बढ़ा दिया ना। बताओ सहमत हो कि नहीं? दो बातें हो गई गुरुजी। अब बात करेंगे कैटेगरी नंबर 2, जिसको हम ओबीसी कैटेगरी बोल रहे हैं। देखो ओबीसी कैटेगरी में भी कोई अनरिजर्व से बहुत बड़ा परिवर्तन, डिफरेंस बहुत बड़ा हमें देखने को नहीं मिलते, मिलेगा, क्योंकि बच्चे तो ओबीसी वाले भी उतने ही हैं, अनरिजर्व में भी तो वही सिलेक्ट होते हैं जनरली, उनमें से ही होते हैं। दरअसल अनरिजर्व की मेरिट हमेशा ऊपर इसीलिए जाती है क्योंकि ओबीसी में क्या नंबर ऑफ कैंडिडेट बहुत ज़्यादा होते हैं, तो ओबीसी वाले की मेरिट 2%, 3%, 4% नीचे मान सकते हो, इससे ज़्यादा तो नहीं। यानी अगर हम नंबर के हिसाब से चले जाते हैं तो ओबीसी वालों में मैं 132-33 से लेकर 138 नंबर तक की रेंज मानता हूँ। अगर ये आपका राय स्कोर है तो आप सेफ रेंज में है, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, क्योंकि ये नंबर भी आपके लगभग छियासठ, सड़सठ, अड़सठ परसेंट तक गए और इतनी मेरिट तो जाएगी, स्वाभाविक सी बात है, आपको भी मानना पड़ेगा, चीज़ें स्वीकार करनी पड़ेगी। इसमें फिर और कोई इशू है नहीं, ये केवल उसी स्टेट का ही रहेगा। एससी वाले बच्चों की मैं बात करूं तो 60% से नंबर नीचे तो एससी वाले भी मत ही सोचना भाई, तो 122 से लेकर 125-26 तक मैं मानता हूं एससी वाले बच्चों का सिलेक्शन हो सकता है। देखो ये मेरे ओपिनियन है मेरे दोस्त, आप इससे कितना सहमत है प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। और मैंने जो, देखो मैं हवा में तीर नहीं मार रहा हूँ, मैंने जो अनुभव किया है वो मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि यूपी जैसे स्टेट में बच्चे पढ़ते हैं, बड़ा स्टेट है, बड़ी पोस्ट है, तो वहाँ कंपटीशन हायर हमेशा रहता ही है।
अगर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की मैं बात करूं तो बेनिफिट में मुझे सिर्फ यही कैटेगरी लग रही है फ़िलहाल के लिए, लेकिन इस कैटेगरी में भी इतना आमूलचूल बेनिफिट तो हमें यहाँ भी नहीं देखने को मिलेगा। सो 125 से 130 नंबर आपको इस कैटेगरी वाले बच्चे में भी सिलेक्शन के लिए तो चाहिए। दोस्तों ये था मेरा विश्लेषण या यूँ कहूँ कि मेरा ओपिनियन। आप इससे कितने सहमत हैं प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और आपका स्कोर कितना है ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। सहमत हो तो लाइक ज़रूर करना, वीडियो अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।